हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम DVR या फिर NVR का resolution कैसे change करते हैं उसके बारे में जानेंगे मैं हूँ शाकीब आप देख रहे हैं मेरे YouTube चैनल शाकीब टिक तो चलिए वीडियो को को लॉगिन कर लेते हैं कर दो कि हमने यूजर ने पास पर डाल दिया है लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है कि इसके हमारे dvr लॉगिन हो चुका है डिव्यूर लॉगिन करने के बाद आपको setup का जो हमारा option है setup के option के अंदर जाना है setup के option के अंदर एक option आता है system का system के option के अंदर जाना है उसके बाद आप system के option के अंदर एक option आपको दिखेगा display का यहाँ देखेगा दूसरे नंबर पे है display का option उसके उपर click करना है actually हमारा ये video बनाने का मक्सद ये है कि कई side पे personally मुझे ये problem face करना पड़ा तो इसलिए मैं सोचा कि video इसको पर बनाना बहुत जरूरी है क्योंकि शायद आपके साथ भी ये problem होती होगी कि most of the time आप क्या करते हैं DVR वगएर इंस्टॉल कर लेते हैं आपकी cabling सारी चीज हो जाती है जब आप का DVR आपके monitor के उपर open नहीं होता है तो उस case में हमें क्या करना होता है या तो फिर आप कोई दूसरा monitor लगाए फिर जाके आप अपने DVR का resolution चेंज कीजिए या फिर एक दूसरा option आपके पास है कि आप अपने DVR को laptop के through login करें and then फिर उसके बाद आप अपने resolution को DVR का change करें फिर आप अपने monitor के साथ connect करें तो फिर आपका जो DVR है वो आपके monitor के उपर open हो जाएगा तो हमारा जो दूसरा वाला option है कि laptop के साथ connect करने का क्योंकि सब के पास laptop का जमाना है laptop हर किसी के पास mostly होता है तो आप laptop भी carry करें और फॉरण उसी वक्त आप अपने laptop के साथ आप अपने DVR को connect करें हमने आपको एक video के अंदर बताया है कि आप अपने DVR या फिर NVR को laptop के थुरू कैसे login करते हैं तो आप अपने DVR को laptop के उपर login कर ले और फिर हम जो आपको ये setting बता रहे हैं बहां जाके ये देखिए आप देख पा रहे होंगे display के अंदर फिर आप अपने resolution के अंदर का एक option होता है यहाँ पे resolution के अंदर जाए यहाँ के आपको अलग अलग तरह का resolution दिख जाएगा आपको ये पता कर लेना है कि आप जो monitor कर देना है सेपक क्लिक करने के बाद आपका जो resolution है TV के recording सेट हो जाएगा फिर जाके आप अपने DVR को monitor के साथ connect करें तो आपका TVR monitor के ऊपर open हो जाएगा आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को like कीजिए और अपने फ्रेंट के साथ जादा से जादा शेयर कीजिए ताके वो भी इस वीडियो का फाइदा उढ़ा सके है मिलते हैं एक नए topic के साथ तब तक के लिए good bye